पाकिस्तान कई वर्सों से हम देखते आ रहे हैं कि अपनी कायराना हरकतों से बाज नहीं आ रहा है और पाकिस्तान अभी भी कर आखिर उसने अपने आपको स्विकार किया कि पुलवामा का जो हमला था वो पाकिस्तान ने करवाया था और इस प्रकार की देष विरोदी जो नीतियां में सामिल है वो देष विरोदी कार्य में सामिल है उसके लिए हम सैउक्त राष्ट संग से मांग करते हैं कि एसे देश दोही पाकिस्तान को आतंकवादी देश गोसित करके उसको जितनी भी सुविदायद दूसरे देश दे रह और जो, अब इसका सबूत मांग रहे थे, कि पाकिस्तान का पुलवामा का जो हमला हुआ है, वो भारत ने प्रायोजित किया है, अब उसका जवाब माननी सोनिय गांधि, माननी राभुल गांधी जी, और देश में रह रहे जो लोग इसका सबूत मांग रहे थे, पुलवामा हमलेका वो जवाब दे कि किस प्रकार से अब जब पाकिस्तान ने स्विकार किया है तो अब इसका क्या जवाब होगा या तो वो पाकिस्तान चले जाए वही की गाए और वही की खाए हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम कहना होगा देखिए मुझे लगता है कि जहां भी जो आतंकवादी गतिवीदियां होती है उन गतिवीदियों का हमेशा से कांग्रेस ने समर्थन किया है और समर्थन करती आ रही है आप देखिए कि जब कोई आतंकवादी मरता है तो उसके खिलाप भी रोना रोते हैं ये लोग अपने कडियाली आशू बहाते हैं कभी भी इनोंने हिंदुस्तान की जो सरजमी पर आतंकवाद फेल रहा है उसका कभी भी इनोंने विरोध नहीं किया मुझे लगता है कि इस पुलवामा हमले का जब जुम्मेदारी पाकिस्तान ने ली है तो इनको अवस्च जबाब देना चाहि है राउल गांदी और सोनिया गांदी को कि क्या आप भी उस साजिस में सामिल थे